हाय एवरीवन, सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत है study one nine YouTube channel पे। देखिए पीईटी का फॉर्म आ चुका है, सभी डिटेल जो है मैं आपको प्रूफ के साथ यहाँ पे दे दे रहा हूँ, आप जाके फॉर्म भर सकते हो। मिनिमम एज क्या होगी, मैक्सिमम एज क्या है, एग्जाम कब होगा, क्वालिफिकेशन क्या है, कौन से लोग भर सकते हैं, वो सभी चीज़ें इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। आप बस एक काम कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो हम एक बार फिर से चैनल को स्टार्ट कर रहे हैं, थोड़ा आप सपोर्ट करो प्लीज़, रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। अगर आप देख रहे हो तो वीडियो को लाइक करो और शेयर करो, ठीक है। तो आइए देखते हैं, पहले तो किस नाम से आया है, UP triple S C one time registration O T R online form 2021 27 मार्च को आ चुका है। क्या है देखो, Uttar Pradesh subordinate service selection commission UP triple S C का are invited to online form for the UP upcoming vacancy through one time registration O T R registration के थ्रू, ठीक है, 2021, 2021 के लिए। डिटेल देखते हैं क्या क्या है। एप्लीकेशन कब से बिगिन है, 27/3 आज से, ठीक है। लास्ट डेट कोई नहीं है, कभी भी आप भर सकते हो, अभी लास्ट डेट कुछ भी नहीं है। फ़ी क्या है, फ़ी जीरो रुपीज है, कुछ भी नहीं फ़ी है। कौन से लोग भर सकते हैं, junior high school class eight exam जो पास कर लिए हैं वो लोग भर सकते हैं। इसका कोई एज लिमिट भी नहीं है, किसी भी एज के लोग भर सकते हैं, no age limit in O T R registration, okay. अब देखो फॉर्म क्या है, इसके बारे में यहाँ पे डिटेल दिया गया है, जो ज़्यादा मतलब नहीं है, आपको पता है, तो इस चीज़ को हम स्किप करते हैं। मेन चीज़ देखो, you must provide all information at the time of registration. After that we will also have to verify your mobile number and email, ठीक है। तो बेसिक बात यह है कि जिस भी मोबाइल नंबर और ईमेल से आप रजिस्टर करोगे उसको आप लॉन्ग टाइम के लिए सिक्योर करोगे, ठीक है। ये नहीं कि आप मोबाइल नंबर बदलते रहते हो तो वो फिर गड़बड़ हो जाएगा, ये चीज़ आप ध्यान रखना, ठीक है। ये पूरा डिटेल था, ठीक है। बाकी की क्लासेस हम स्टार्ट कर देंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगा, ये इन्फॉर्मेशन था, तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आप ये जाके सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम से लिंक लेके वहाँ से आप रजिस्टर कर सकते हो, या यूपी ट्रिपल एस सी के ऑफिशियल वेबसाइट से भी जाके आप रजिस्टर कर सकते हैं, ठीक है। और जैसे जैसे डिटेल आएगा वैसे वैसे हम आपको बताते जाएंगे। पीईटी का सिलेबस भी आ चुका है, वो तो अभी तक आपको मिल ही गया होगा, नहीं तो हम अपने टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर देंगे, ठीक है। तो वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you everyone.